के बारे में। RPF के बारे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर निकल के सामने आई। जैसे कि आप स्टूडेंट्स लगातार मेरे टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम पर भी बहुत सारे लोगों ने पूछा, कौन कमेंट बॉक्स में भी टैग किया था कि कोई अपडेट है क्या RPF के रिगार्डिंग। तो RPF के रिगार्डिंग आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आ चुकी है कि इसके फॉर्म कब तक आने वाले हैं और कितने आने वाले हैं, और वैकेंसीज जो होंगी वो RPF की एसआई में होंगी, नहीं होंगी, कांस्टेबल में कितनी होंगी, क्या, आ, रेलवे में कुछ और भी वैकेंसीज आने वाली है। बहुत सारी बातें आपसे करनी है वीडियो। जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप बहुत अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। जी हाँ, मैं एक अपडेट लेकर आया हूँ रिगार्डिंग, अ, Railway Police Force यानी RPF के बारे में। RPF के बारे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर निकल के सामने आई। जैसे कि आप स्टूडेंट्स लगातार मेरे टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम पर भी बहुत सारे लोगों ने पूछा, कौन कमेंट बॉक्स में भी टैग किया था कि कोई अपडेट है क्या RPF के रिगार्डिंग। तो RPF के रिगार्डिंग आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आ चुकी है कि इसके फॉर्म कब तक आने वाले हैं और कितने आने वाले हैं, और वैकेंसीज जो होंगी वो RPF की एसआई में होंगी, नहीं होंगी, कांस्टेबल में कितनी होंगी, क्या, आ, रेलवे में कुछ और भी वैकेंसीज आने वाली है। बहुत सारी बातें आपसे करनी है। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है क्योंकि मुझे आपको एक, एक डिटेल देनी है, और अगर हाँ आप फ्रेशर हैं, चूँकि कई बच्चे उसमें फ्रेशर भी थे तो उन्होंने डिटेल भी मांगी थी, तो मैं आपके लिए डिटेल भी लेकर आया हूँ कि आपने फॉर्म भरकर कहाँ कैसे एग्जाम देना है, कितनी फिजिकल का क्या आपको प्रोसीजर फॉलो करना है, सारी चीज़ें। तो ये दोनों कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए है। अगर आपने पहले भी फॉर्म भर दिया है तो भी, और अगर आपने फॉर्म अभी तक भरा नहीं है, फर्स्ट टाइमर्स हैं तो भी आपके लिए। चलिए जल्दी से बिना देरी के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट कि अगर आप हमारे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को कर लीजिए Subscribe, वीडियो को कर लीजिएगा Like, और हाँ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आपके इस चैनल पर आपको लगातार किसी भी वैकेंसी, गवर्नमेंट वैकेंसीज की अपडेट के बारे में बताया जाता है, और वो भी फुल ऑथेंटिकेशन के साथ। तो आज भी मैं एक फुल ऑथेंटिकेशन के साथ लेकर आया हूं ये खबर, जी हाँ, RPF के रिगार्डिंग। तो आइए जान लेते हैं क्या है बात पूरी। तो रेलवे की न्यू वैकेंसी की लेटेस्ट अपडेट मैं आपके सामने लेकर आया हूं 2024 के रिगार्डिंग, ठीक है। तो फुल डिटेल क्या है, आइए जल्दी से बात करते हैं। देखिए एक्चुअली रेलवे में दो वैकेंसीज आपको देखने को मिलने वाली हैं। एक तो है RPF Railway Police Force, और दूसरी है आपको मिलने वाली है एलपी टेक्नीशियंस की। ये दोनों वैकेंसीज की डिटेल, कब फॉर्म आने वाले हैं, सारी चीज़ें मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूं। जुड़े रहिएगा, कहीं मत जाइएगा। देखिए अगर हम RPF की बात करें तो इसमें दो वैकेंसीज आपको देखने को मिलने वाली है। एक तो कांस्टेबल पदों पर और दूसरा सब इंस्पेक्टर के पदों पर। ये दोनों कब तक आने वाली हैं, इसका एक, अ, जो है छोटा व्यू मैं दे रहा हूं, उसके बाद आगे की बात करूंगा। देखिए पिछली बार जो वैकेंसीज आई थी वो आई थी 2019 के इलेक्शंस के पहले।
और पाँच साल के आसपास हो चुके हैं। तो उम्मीद यही है कि इस बार भी ऑलमोस्ट ऐसा ही कुछ होने वाला है। क्या होने वाला है, किस मंथ में होने वाला है, सारी डिटेल मैं आपको इस बारे में आगे बताने वाला हूँ। आगे बात, आगे की बात कर लेते हैं पहले जल्दी से। देखिए, अगर हम कांस्टेबल की बात करें तो कांस्टेबल के जो पदों की संख्या होने वाली है, मोस्ट एक्सपेक्टेड, वो लगभग साढ़े नौ हज़ार के आसपास होने वाली है, नौ हज़ार से ज़्यादा। ठीक है, ये दोनों ही कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए होगी, चाहे वो मेल हो और या चाहे वो फीमेल हो। ठीक है, मेल और फीमेल दोनों की कैटेगरी के लिए यहाँ पर स्टूडेंट्स के लिए पोस्ट होंगी। और सबसे अच्छी और ख़ास बात यह है कि ये वैकेंसी जो कांस्टेबल की होने वाली है वो फीमेल के लिए 50% रिजर्व्ड है। सबसे अच्छी बात ये होती है, मतलब अगर 9000 वैकेंसी है तो साढ़े चार हज़ार वैकेंसी रिजर्व्ड है, और अगर मान लो 10,000 वैकेंसी है तो 5000 वैकेंसी रिजर्व्ड होंगी। मतलब गवर्नमेंट सेक्टर के इस फील्ड में लड़कियों के लिए जॉब पाना, महिलाओं के लिए जॉब पाना और सिक्योर करना अपने आप को पुरुषों के बराबर बहुत ही सम्मानीय, बहुत ही आसान है। ठीक है, तो अब है क्या कि क्वालिफिकेशन बस कितनी मांगी गई ये आप देख लीजिए, टेंथ। अगर आपने टेंथ, मिनिमम टेंथ कर रखा है तो आप जो यहाँ पर फॉर्म को भर सकते हैं। बात करें अगर यहाँ पर हम हाइट की, पुरुषों के लिए, फीमेल्स के लिए भी बात कर रहा हूँ मैं, आगे की डिटेल आप दूंगा। मेल कैटेगरी के लिए 165 सेंटीमीटर की आपकी हाइट होनी चाहिए। फिजिकल होता है इसमें, रनिंग की हम बात करें तो रनिंग थोड़ी सी टफ है यहाँ पर, जैसा कि बाकी में होता ही है उतनी ही है, उससे थोड़ी ज़्यादा ही आसान है। क्या है कि 1600 मीटर आपको दौड़ना है, वो भी 5 मिनट 45 सेकंड में। ठीक है, यही जगह एसआई में थोड़ा सा टाइम इसमें ज़्यादा मिल जाता है आपको। बात करें अगर सिलेबस की, तो यहाँ पर अगर आप सिलेबस अपना देखना चाहते हैं कि एग्जाम में आपके क्या क्या पूछा जाने वाला है, तो ऐसे तीन चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है, जीएस जी के, मैथ्स है और रीजनिंग है। जब हम जीएस की बात करते हैं तो 50 नंबरों की जीएस जी के और मैथ 35 नंबरों की, रीजनिंग के 35 नंबर आते, 35 क्वेश्चन आते हैं, माफ करिए, और टोटल हो जाते हैं इस तरह आपके 120 क्वेश्चन। ठीक है, और नेगेटिव मार्किंग होती है यहाँ पर वन बाई थ्री। कितनी नेगेटिव मार्किंग होती है? वन बाई थ्री की। अच्छा, वन बाई थ्री बहुत टफ होता है। वन बाई थ्री अगर कोई समझता नहीं है, फ्रेशर हैं आप, तो समझ लीजिए कि अगर आपके तीन क्वेश्चन सही वाले, आ, मतलब गलत, अगर आपके तीन गलत क्वेश्चन हो जाते हैं तो सही से आपका एक नंबर उड़ा दिया जाएगा। ये है इसका नेगेटिव मार्किंग का मतलब। अच्छा, टाइम कितना मिलने वाला है आपको यहाँ पर फॉर्म एग्जाम देने के लिए? 90 मिनट, मतलब डेढ़ घंटे का टाइम आपको यहाँ पर अच्छा खासा टाइम है और अच्छा खासा नहीं भी है, तो इसके लिए आपको प्रैक्टिस चाहिए होगी। अच्छा, एज कौन से एज के बच्चे इसको फॉर्म को भर सकते हैं? देखिए, एज आपकी चाहिए होगी अट्ठारह मिनिमम और 25 साल मैक्सिमम। हाँ, अगर आप एज रिलैक्सेशन लेना चाहते हैं तो आपका कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा यहाँ पर। अगर आप ओबीसी के हैं तो तीन साल की छूट मिलती है। आप अगर एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो पाँच साल की छूट मिलती है आपको। This is all about constable. ये है कांस्टेबल की डिटेल। उम्मीद है आपने सब कुछ अच्छे से समझा, पढ़ा है। आइए अब हम लोग मूव करते हैं यहाँ पर एसआई सब इंस्पेक्टर के लिए। अच्छा, ये RPF है क्या?
यहाँ पर RPF के पदों को क्यों बनाया गया जानते हैं ना? चूँकि आज से करीब अगर देखा जाए तो कई सालों पहले RPF रेलवे में बहुत ज़्यादा जो है जहर खुरानी और मतलब बदतमीज़ी, लूट पाट ये सब बहुत होने लग गया था। तो उसी के मद्देनज़र जो है RPF एक संस्था बनी, एक ऑर्गेनाइजेशन बना ताकि रेलवे की संपत्ति को सुरक्षित रखा जाए, यात्रियों की सुरक्षा की जाए। और उसी के मद्देनज़र यहाँ पे दो पोस्ट हैं, एक है RPF और एक है ए कांस्टेबल, एसआई और कांस्टेबल। दोनों ही रेलवे की संपत्ति को सुरक्षित रखने का पूरा प्रयास करते हैं गवर्नमेंट की तरफ से, ठीक है। अब आइए एसआई की हम बात करते हैं जिसका नाम सब इंस्पेक्टर है। इसमें क्या चीज़ें हैं, जैसे कि अभी आपने देखा यहाँ पर जो हम कांस्टेबल के पदों की संख्या थी वो 9000 है, से 9000 से आसपास ज़्यादा। वैसे ही यहाँ पर एसआई के पदों की संख्या 2500 से आसपास या 2500 से ज़्यादा भी हो सकती है। यहाँ क्वालिफिकेशन की जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ टेंथ चाहिए था, जबकि हम यहाँ क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो ग्रेजुएशन चाहिए होगा, क्योंकि भाई एसआई है, थ्री डबल स्टार वैकेंसी है। फिजिकल की अगर हम बात करें तो जो फिजिकल यहाँ था लगभग वही फिजिकल यहाँ पर भी है। एज यहाँ पर जो थी आपकी कांस्टेबल में RPF के तो एक सौ पैंसठ सेंटी सॉरी अट्ठारह से पच्चीस और यहाँ आपको 18 से 27 मिलने वाली है विद एज रिलैक्सेशन, वही तीन साल और पाँच साल का। This is all about SI sub inspector. तो उम्मीद है आपको ये दोनों चीज़ें समझ में आ गई हैं। आइए अब हम अगली वैकेंसी की बात कर लेते हैं जो रेलवे की तरफ से अनाउंस की जाने वाली है। तो अभी तक जो हम लोग ने वैकेंसी देखी लगभग दस हज़ार से आसपास ये वैकेंसी रेलवे में RPF और कांस्टेबल के पद पर निकलने वाली है। आइए अब हम बात कर लेते हैं रेलवे की कुछ और वैकेंसीज के बारे में। दूसरी वैकेंसी है एएलपी और टेक्नीशियन। एएलपी का जो है फुल फॉर्म होता है असिस्टेंट लोको पायलट। ये काम क्या करता है, जिसका नाम ही असिस्टेंट है, मतलब मदद करना पायलट को। पायलट को क्या करता है, मदद करता, असिस्ट करता है। आ, मतलब जब आपका सिलेक्शन होता है पायलट के पदों पर तो आ, सीधे आपको गाड़ी नहीं दी जाती ट्रेन चलाने के लिए, आपको असिस्ट करना होता है अपने सीनियर को, और उसमें आपको लगता है करीब अच्छे खासा समय, साल भी लग सकते हैं, महीनों भी लग सकते हैं। इसीलिए उसके साथ रहकर आप जो है सीखते हैं, गाड़ी चलाते हैं, तब आपको मिलती है ट्रेन चलाने को। लेकिन शुरुआत के ही कुछ ही दिनों बाद जब आप थोड़ा बहुत सीख जाते हैं तो आपको इंजन में प्लेटफॉर्म पे गाड़ी खड़ी करने, इधर से उधर लाने ले जाने के लिए मिलती है, चलाने के लिए नहीं मिलती। ये काम होता है असिस्टेंट लोको पायलट का। इसमें भी काफ़ी वैकेंसीज आने वाली हैं, देखते हैं क्या है इसकी डिटेल पूरी। जब हम एलपी और टेक्नीशियंस की बात करते हैं तो पूरी वैकेंसी मिलाकर लगभग साठ हज़ार के आसपास बनती है जाकर, जिसमें से एलपी के करीब बीस हज़ार पद हैं और टेक्नीशियन के करीब चालीस हज़ार पदों को यहाँ पर उम्मीद की जा रही है ऐसा कि चालीस हज़ार के आसपास पद यहाँ पर निकलने वाले हैं। अच्छा, एलपी की जो है डिटेल क्या है? एलपी की डिटेल ये है कि अगर आपकी एज अट्ठारह साल हो गई है तो आप फॉर्म भर सकते हैं, कांस्टेबल का भी भर सकते हैं, है ना, तो और एलपी का भी भर सकते हैं, ठीक है। एज रिलैक्सेशन वही है यहाँ पर, बस फर्क इतना है यहाँ पर कि टेंथ जो है मांगा गया है आईटीआई के साथ, मतलब टेंथ मांगा गया है आपका आईटीआई के साथ, ठीक है। अगर आपने आईटीआई कर रखा है तो आप यहाँ पर एएलपी का फॉर्म भर सकते हैं। उसी जगह अगर हम टेक्नीशियन की बात करें तो <clears throat> तो टेक्नीशियन में क्या है कि आपको पीसीएम ट्वेल्थ आपका पीसीएम ग्रुप से होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से, तभी आप ना यहाँ पर टेक्नीशियन का फॉर्म भर सकते हैं। अच्छा, टेक्नीशियन के जो सिलेक्शन प्रोसीजर है उसका जो सिलेबस है उसकी डिटेल थोड़ी सी मैं आपको बता दूं। यहाँ पर क्या है कि इसमें सी बी टी वन और सी बी टू टाइप के दो एग्जाम होते हैं। डिटेल आगे है, मैं आपको देता रहूँगा। सी बी टी वन के बारे में जान लीजिए कि करीब पचहत्तर क्वेश्चन साठ मिनट का टाइम आपको यहाँ पर मिलता है एग्जाम क्रैक करने के लिए। तो ये थोड़ी डिटेल रही है आपकी रेलवे और RPF एलपी टेक्नीशियंस के बारे में। आइए अब बात कर लेते हैं एग्जैक्ट में कि भाई ये फॉर्म कब तक आने वाले हैं। जैसा कि मैं शुरुआत में आपको बताया था कि जो फॉर्म है वो आपको मिले थे पिछली बार इलेक्शंस के पहले। तो जैसा कि आप जानते हैं कि 2024 अगले वाला जो साल है 2024, इसमें फिर से जनरल इलेक्शंस हैं और ये जनरल इलेक्शंस होने हैं करीब मई के आसपास या जून के आसपास, ठीक है। तो ये इलेक्शंस होने अप्रैल से मई के बीच या अप्रैल से जून के बीच में इलेक्शन हो जाएंगे या होने वाले होंगे। तो ये माना जा रहा है कि ये फॉर्म आपको देखने को मिलने वाले हैं जनवरी से फरवरी, जनवरी और फरवरी के आसपास ये फॉर्म आपको देखने को मिल सकता है। तैयारी कर लीजिए पूरी आप जनवरी जनवरी और फरवरी के आसपास के लिए, ठीक है।